मदर बचन है मदर बचन है औशधी कटुक बचन है तीर स्रवर द्वार हुई संचरे साले सकल सरी मदर बचन है औशधी कटुक बचन है तीर स्रवर द्वार हुई संचरे साले सकल सरी दोस्तों कबीर तासची के इन दोहों को हम आम जीवन में कभी न कभी अवश्य प्रयोग करते हैं जैसे इस दोहे का अर्थ है कि अगर हम किसी से मदर वारी में बोलते हैं तो वो वचन उस व्यक्ति के लिए दवा के रूप में काम करते हैं अगर हम किसी से कड़वे बोल बोलते हैं तो जब ये बोल कानों के रास्ते शरीर में प्रवेश करते हैं तो वो सारे शरीर को तीरों के समान भेद डालते हैं जिन्दवी में मीठी बोली बहुत महत्त की चीज है कड़वी बोली तो जीवन में बहुत ही बुरी मानी ये जो लोग मधुर मानी बोलते हैं वे सब को प्यारे होते हैं कबीर कहते हैं कि जिस प्रकार कोई आउशद रोगी को स्वस्थ बना देती है उसी प्रकार यदि पीडित, परेशान, बहुवल और कुछ बड़े अन्मने व्यक्ति से भी मीठी बानी में बात किया जाए तो उसे तसल्ली मिलती है उसे शांत मिलती है उसे सुख मिलता है इसके विपरीत अगर किसी शांत व्यक्ति से भी कड़वानी में बात की जाए तो कड़वी बोली उसे पीडित कर देती है ये तीर के समान उसे चुखती है जैसे तीर लगने से हर्ण पीडित होता है उसी प्रकार कड़वी बोली कान के मार्ग से हर्ण तक पहुँचती है और व्यक्ति को आशांत करती है, पहुंचती तो कान के मार्ग से हरने तक है, लेकिन सारे शरीर को पीरित करने लगती है, इसलिए मीठी बोली सदेव बोलना चाहिए, कड़वी का त्याग करना चाहिए साले सकल सरीर, साले सकल सरीर, साले सकल सरीर